जैहिन दोस्तों क्या हाल है दोस्तों आज मैं आपसे बहुत ही इंपोर्टेंट बात करने वाला हूँ और ये वीडियो उन लोगे के लिए बहुत ही इंपोर्टेंट होने वाली है जो की लोग पसंद करते हैं अपनी बुलट 350 को देखें दोस्तों ये एक ऐसी बाइक है जिसने रोयनलिड फिल्ड को सही माइने में पहचान दी आज भी बहुत सारे लोग है ना सच बता रहा हूँ क्लासिक 350 बगारा को जानते ही नहीं उनको सिरफ एक नाम पता है बुलट और जो रियल बुलट है वो आज अगर कुछ अगली नाम था वो इसी बाइक था अब काफी सारे लोगों के दिमाग में कोशन चल रहा है कि क्या ये वाली बाइक जो है बंद होने वाली है इसके बारे मैं आज आप से बात करूंगा जल्दी से चनल सस्क्राइब कर देगा भाईयो क्योंकि आपके सपोर्ट की हमेशा एक इमोशन चीज है पतलब इसके साथ में इमोशन जुड़े हैं लोगों के कभी इसमें कोई फीचर्स नहीं आए कभी इसमें कोई ऐसी चीज नहीं आए जिसके वह से कुछ अलग अनोखा इसमें कुछ हो गया है लेकिन फिर भी लोगों ने इसको पसंद गया और आज भी मैं आपको condition बता रहा हूँ कि ये bike आज भी अभी तक आ रही है engine आपको इसमें पता है कौन साथ है तो ये engine जो है बंध होने वाला है या नहीं होने वाला है ये confusion बना हुआ है काफी तरह पहले तो मैं आपको बतायता हूँ इसकी कीमत क्या है अभी दोस्तो इस bike के जो कीमत है ओन डोड उत्तरब्रजेश के बता रहा हूँ 1.82 लैक्स ओन डोड कीमत पर ये bike मिलती है बिना किसी accessories के तो दोस्तो ये मैं आपको बता दूँ कि ये bike कहीं सारे शोनोंस पर available नहीं है आपको वेटिंग करनी पड़ेगे अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो लेकिन एक अफसोस की बात है उन लोगों के लिए जो बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं इस model को क्योंकि ये जो engine है ये पूरी तरीके से discontinue होने वाला है और J-series engine आने वाला है J-series के engine ही Classic 350, Reborn, Meteor 350 जिसमें आपने देखा होगा J-series वाला engine वो ही engine आने वाला है उसका बहुत बड़ा एक reason ये है कि जो pollution norms होते हैं गौर्मेंट के उस पर पूरी तरीके से खरी उतरने के लिए रोनिल फिल्ड को ये करना पड़ रहा है लेकिन फिर भी ये चीज बहुत लोग ना पसंद करेंगे जब ये वाला model discontinue हो जाएगा अब आपके दिवाग में एक सवाल जरूर आ रहा होगा कि अगर ये वाला model discontinue होगा तो जो हमारा bullet 350 electric start है या कहीं सारे लोगों से electric के नाम से जानता है तो क्या वो वाला model भी discontinue हो जाएगा जी हाँ दोस्तों वो वाला model भी discontinue हो जाएगा और उसमें भी जो नया model आएगा वो भी J-series engine के साथ में ही आएगा तो कहीं सारे लोगों के दिमाह में ये भी कोशन इस बात से उठा होगा कि जो sound है वो भी क्या change हो जाएगी बिल्कुल जाहिर सी बात है कि जब J-series engine आजाएगा तो ये वाली जो आप अभी जो sound बना पाते हो engine से या मिल जाती है किसी भी तरीके से वो नहीं मिल पाएगी और जहां तक किक का सवाल है दोस्तो तो किक भी इस model में जहां तक मुझे लगता है हाला कि ऐसा कई बार सुनने में आया है कि डॉनल फिल्ड कोशिश कर रही है कि इस तरीके से J-series engine में भी किक का कोई option दिया जाए और कुछ भी करके किक को लाई जाए लगता है कि इन दोनों models में ही किक नहीं आने वाले है अब जब किक नहीं आएगी तो self आएगी और अगर self आएगी तो सीधी सी बात है सिर्फ एक ही model bullet 350 का आएगा जो कि self के साथ में आएगा और अभी condition ये है कि अगर आप किसी showroom पर जाते हैं बुलर्ट 350 या बुलर्ट 350 electric start लेना चाहते हैं तो आपको वेटिंग करनी पड़ेगी जब कि classic 350 जो rebound model है मतलल नय वाला जो model है वो आपको कहीं showrooms पर hand to hand मिल जाएगा तो आप समझ सकते हैं इन दोनों models की demand कितनी जाबा है तो यहाँ पर ये चीज उन लोगों को बहुत ही परिशान करने वाली जो आगे के लिए planning बना रहे हैं कि कब इस बाइक को खरीदा जाए जल दिल्दी पैसे खटे कर रहे हैं या कोशिश कर रहे हैं कि इस बाइक को खरीदा जाए चलिए बुलर्ट 350 ES का भी आपको उन लोड प्राइस बता रहे हैं उत्तरफदेश का इसकी जो उन लोड कीमत है 1,93,000 रुपीस है उन लोड उत्तरफदेश की तो प्राइस के साब से भी काफी सही बैठता है क्योंकि आज कल आप देख रहे हैं कीमते बहुत जदा बढ़ रही है हर मोडल्स की हर कमपणी अपनी कीमते बढ़ा रही है तो दोस्तो अब सवाल यह उखता है कि कब तक यह बंद हो सकती है तो दोस्तो मैं आपको यह कहना चाहूँगा आपके पास 3 या 4 मही नहीं मैक्सिम यह हो सकता है बीच में ही इन मोडल्स को डिसकंटीन्यू कर दिया जाए क्योंकि पूरी तरह के डिपैंड करता है कमपणी के उपर और नया मोडल्स जब आने वाला हो सिर्फ पहुत थोड़े समय पहले ही इन मोडल्स को डिसकंटीन्यू कर दिया जाएगा तो अगर आप भी लेना चाहते हैं दोस्तों ये models, bullet 350 है, bullet 350, electric start, तो जल्दी से, जल्दी से अपने showrooms, जहां भी आपके आसपा showrooms है, royal field के, जल्दी जा के अपनी bike को ले लीजे, और नहीं है तो book करा दीजे, तो दोस्तों ये एक छोटी सी information थी, और एक इस bike के लिए, जो बह बहुत ही खुबसरत लगती है, iconic bike के लिए एक छोटी सी एक वीडियो थी, आशकर तो आपको वीडियो अच्छे लगोगी, आज के लिए इतना ही, चैनल मेरा जरूर सस्क्राइब कर दिएगा, जैहिंद, टेफ केर